हेलो फ्रेंड्स, तो हमारे यूट्यूब चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो नेक्स्ट एपिसोड जो फोर्थ नंबर पर है, जो एपिसोड जो मल्टीमीटर के बारे में मैं जो मैं बताने जा रहा हूँ, जिसमें Ohm रेंज के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। ओम, तो सबसे पहले Ohm रेंज का क्या सिंबल होता है और Ohm रेंज पर क्या चेक होता है उसके बारे में हम मैं इंफॉर्मेशन बता बोलने जा रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहले ओम का सिंबल क्या होता है। इस तरह का सिंबल जहाँ पर भी बना हुआ मिल जाता है, समझे कि Ohm रेंज है। और Ohm रेंज पर रजिस्टर की वैल्यू चेक किया जाता है, चेक करते हैं, उस पर रजिस्टर की वैल्यू चेक किया जाता है। Ohm रेंज पर आपको सबसे पहले आपको समझना है कि यहाँ पर कि जो आपका मल्टीमीटर है उन सभी मीटर में अलग अलग Ohm रेंज दिया हुआ रहता है। कोई ऐसा नहीं कि सभी में फिक्स ही होता है। जैसे आपको इस मीटर में देखिए, आप इस मीटर में देख रहे हैं जीरो ओम से लेकर दो सौ मेगा ओम तक की रजिस्टर की वैल्यू दिया हुआ है। क्या है, दो सौ मेगा ओम तक की रजिस्टर की वैल्यू इसमें दिया हुआ है कि आप इससे मीटर के द्वारा चेक कर सकते हैं। तो जो मल्टीमीटर है उसमें आपको तीन कैटेगरी के रजिस्टर मिलेंगे। Number one ohm range, ohm range जो जिसकी वैल्यू होती है जीरो से लेकर नौ सौ निन्यानवे ओम, नौ सौ निन्यानवे ओम। नंबर टू जो नंबर टू जो इसमें होंगे उसे बोलते हैं किलो ओम, किलो ओम जहां पर के से स्टार्ट होगा। और तीसरे नंबर पर आएंगे मेगा ओम। और यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखना है कि के और एम जो हमेशा कैपिटल लेटर में लिखेंगे, स्मॉल लेटर में नहीं लिखेंगे। जब भी लिखेंगे किसमें लिखेंगे, कैपिटल लेटर में। One kilo ohm ohm equal to एक हजार ohm. One kilo ohm equal to कितना होगा, एक हजार ohm. One mega ohm equal to एक हज़ार kilo ohm. One mega ohm equal to कितना हो जाएगा, एक हज़ार किलो ओम। और एक हज़ार किलो ओम को ओम में यदि कन्वर्ट कर देंगे, मतलब one mega ohm equal to कितना ओम हो जाएगा, तो अगर हमें इसे निकालना है तो हम एक हज़ार इंटू हज़ार कर देंगे और इसे हम बोलेंगे टेन लाख ओम, मतलब वन मेगा में कितना हो जाएगा, दस लाख ओम हो जाएगा। तो ये तीन तरह के कैटेगरी के रजिस्टर आपको मिलेंगे जो आपको यूज करने के लिए होंगे। अब देखिए इस मीटर में, अगर इस मीटर की बात कर लें जो आपको सनशाइन कंपनी का जो मीटर है डिजिटल है, बट इसमें मैनुअल मीटर है। तो इसमें मैनुअल में आपको क्या क्या दिया हुआ है ये आपको सबसे पहले समझना है। यहाँ पर जो लिखा हुआ है दो सौ ओम, तो दो सौ ओम के मतलब हो गया कि जीरो ओम से लेकर दो सौ ओम तक की रजिस्टर की ही वैल्यू चेक कर सकते हैं, उससे ज़्यादा की वैल्यू चेक नहीं कर सकते। और इस पर हम अधिक वैल्यू को रजिस्टर को चेक नहीं कर सकते हैं, मात्र दो सौ ओम तक ही रजिस्टर की वैल्यू को हम चेक कर सकते हैं। नंबर टू नंबर टू जो हमारा यहाँ पर हो जाएंगे, ये हो जाएंगे टू किलो ओम। तो इसे हम बोलेंगे कि दो सौ ohm to two kilo ohm resistor value check, ये हमारा होगा रजिस्टर की वैल्यू चेक करेंगे। फिर इसके बाद में हमारा है twenty kilo ohm, two kilo ohm to twenty kilo ohm resistor value check, resistor की वैल्यू हम चेक कर लेंगे, twenty kilo ohm. Number fourth two hundred kilo ohm, इस पर हम करेंगे कि twenty kilo ohm to two hundred kilo ohm resistor value check. Number five two mega ohm, अब मेगा हो या किलो ये हमेशा कैपिटल में लिखिएगा, मैं बार बार समझा रहा हूँ, ये मिस्टेक मत कीजिएगा कभी स्मॉल में लिखने के लिए। स्मॉल मतलब छोटी डिजिट के लिए होता है, लेकिन मेगा क्या है, बड़ी डिजिट है, बड़ी वैल्यू है, तो इसलिए हमेशा कैपिटल लेटर में एम लिखेंगे।
Two hundred kilo ohm to two mega ohm की रजिस्टर की वैल्यू यहाँ पर चेक करते हैं। बहुत सारे मीटर में ऐसा होगा कि टू मेगा ओम तक ही रजिस्टर की वैल्यू निकालने की फैसिलिटी दिया हुआ रहता है, वो भी आपको ध्यान रखना है। Number six, twenty mega ohm, तो यहाँ पर लिखेंगे कि two mega ohm to twenty mega ohm resistor value check. तो ये twenty mega ohm to two hundred mega ohm resistor value check. तो ये हमारा रजिस्टर के value step by step check करना था। जो रजिस्टर भी क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स होता है जिसका सिंबल ये होता है, और इस तरह से मल्टीमीटर में सिंबल बने होते हैं जो आप देख रहे हैं। यहाँ पर तीन कैटेगरी की जो रजिस्टर मिलेंगे, Ohm रेंज, किलो ओम और मेगा ओम। इसकी वैल्यू किस तरह से निकालना है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया। केवल रजिस्टर का वैल्यू की किस रेंज पर कितने वैल्यू तक की रजिस्टर आप चेक कर सकते हैं। आप इसके बाद में जो नेक्स्ट क्लासेज होंगे उसमें हम आपको अलग अलग रजिस्टर की वैल्यू के बारे में भी हम बताएंगे कि किस तरह से असेंबली टाइप जो रजिस्टर होते हैं उसकी वैल्यू कैसे निकाला जाता है, जो कलर कोड में जो रजिस्टर आते हैं जिसे हम सॉलिड टाइप रजिस्टर बोलते हैं उसकी वैल्यू कैसे निकाला जाता है। तो अलग अलग टाइप के जो रजिस्टर होते हैं उन सभी को भी वैल्यू के बारे में हम बताएंगे। लेकिन अभी आपको केवल मल्टीमीटर में किस तरीके से कौन सा Ohm रेंज पर कितने वैल्यू तक की रजिस्टर को हम चेक कर सकते हैं उसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जो आपको ओम का हम मल्टीमीटर में भी दोबारा मैं बता देता हूँ। ये सिंबल देखिए, ये Ohm रेंज का सिंबल और यहाँ पर से शुरू स्टार्ट हुआ है और यहाँ से लेकर दो सौ मेगा ओम तक की रजिस्टर की वैल्यू इस मीटर में दिया गया है फैसिलिटी, जिसे आप इजी वे में चेक कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।